स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel market scientist में और डिस्कस करेंगे कल के मार्केट के क्या आउटलुक होंगे, एफआई के क्या पोजीशन रहे हैं, डाटा क्या दिख रहा है और कौन से लेवल जैकपॉट लेवल दिख सकते हैं। सॉरी थोड़ा आज लेट हो गया, इसके लिए माफी चाहूंगा, लेकिन सबसे पहले एफआई की डाटा को देखें तो आप पाएंगे कि एफआई जो है और डीआई एफआई दोनों देखेंगे आज सेलर रहा और दोनों ने लगभग नॉमिनल अमाउंट ही सेलिंग करा, 205 और 145 करोड़ की सेलिंग दिखी है। डेरिवेटिव्स के एक बार एफआई के डाटा को देखें तो आप पाएंगे कि कॉल्स में लॉन्ग 22,000, पुट में लॉन्ग जो है मतलब शॉर्ट 9700 और 22,000 कॉल में लॉन्ग, यानी जो आपको ऑप्शन के डाटा दिख रहे हैं एफआई के, एफआई के जो ऑप्शन के डाटा दिख रहे हैं, ये डाटा देखेंगे तो काफी बुलिश दिख रहा है, पोजीशन काफी कम ही है लेकिन देखिए तो बुलिश है। इंडेक्स फ्यूचर देखेंगे तो ये 100 करोड़ की बाइंग है, 144 की स्टॉक सेलिंग है, तो ये देखेंगे तो न्यूट्रल दिख रहा है। तो ओवरऑल देखें तो इस समय एफआई जो है वो काफी कम ही लेकिन बुलिश दिख रहा है। इसके साथ ही banknifty के लेवल को देखेंगे तो पिछले डेली टाइम फ्रेम के चार्ट को देखेंगे तो एक वन साइडेड अप ट्रेंड हमने 39,500 के आसपास से देखा, यहाँ से एक ट्रेंड करने के बाद कंसोलिडेट कर रहा है 20 EMA के आसपास का, इसको ब्रेकआउट करता है तो अगेन ये अटेम्प्ट करेगा 42,500 तक के लेवल के लिए। इसको अगर 15 मिनट के चार्ट पे देखें ताकि जहां से आप इजीली समझ पाएंगे, यहां मैं दिखाऊं तो ये जो लेवल आपको ग्रीन वाला दिख रहा है ये 50 DMA है और ये जो रेड वाला है 20 EMA है और ये जो नीचे का है ये 200 EMA है। तो थोड़ा बहुत देखिए तो 50 DMA के आसपास का सपोर्ट दिखा है। यहाँ एक बार banknifty को 15 मिनट के चार्ट पे देखेंगे तो आप पाएंगे कि काफी वॉलेटिलिटी के बाद इस समय जो स्टॉक का ट्रेंड देख रहा है, ये जो डार्वेक्स बॉक्स देखेंगे इसी बॉक्स में कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा है। लोअर साइड देखेंगे तो अपने को दो लेवल दिख रहा है, 41,300 से लेकर के 41,600 के बीच में मार्केट कंसोलिडेट हो रहा है। कॉल बायर के लिए ध्यान रखेंगे कि 41,620 के लेवल को ब्रेकआउट करे तो एक ट्रेंड आपको ऊपर की तरफ 42,000, 41,850 और 42,000 तक के लेवल दिखेंगे। कॉल बायर के लिए मैं जो लेवल दिखाऊंगा, चूंकि यहां देखेंगे तो ये जो जोन रहा है ये एक रिजेक्शन का जोन रहा है, अपर ये बॉक्स के अपर जोन रहे वो रिजेक्शन का जोन रहा है। 42, 41,600 के ऊपर अगर ये मार्केट कहीं भी यहाँ नीचे खुले या फिर ऊपर खुले तो ऊपर खुल के इस प्रकार के ब्रेकआउट दिखे तो 42, 41,600 के ऊपर कॉल के साइड बाय ऑन डिप्स लेंगे, पुट की तरफ जाने से बचेंगे। और पुट वाले के लिए अगर यहाँ कहीं ओपन होकर के मार्केट यहाँ आता है तो एक रिजेक्शन का वेट करेंगे 41,800 पे, मान लीजिए 41,710 चल रहा है, 40 चल रहा है, तो यहाँ पुट लेने से इग्नोर करेंगे, क्योंकि यहाँ से कॉल, चूंकि बहुत सारे जो शॉर्ट लेवल के बायर हैं उनका 41,600 तक मैक्सिमम एसएल होगा और बहुत सारे लोगों का 41,500। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इसको एक बार मैं आपको डाटा में दिखाऊं तो ये banknifty देखेंगे और banknifty के जो 16 जनवरी का ही है, यहाँ देखेंगे जो रेजिस्टेंस दिख रहा है 41,500 का रेजिस्टेंस दिख रहा है और सपोर्ट भी देखेंगे तो 41,500 के सपोर्ट दिख रहे हैं। यानी ये एक ऐसा लेवल है जहां पे बायर और सेलर दोनों कंफ्यूज है। थोड़ा वीकनेस आएगा तो ये 41,000 तक के लेवल आएंगे और 41,600 को ब्रेकआउट करता है तो ऊपर तक के ट्रेंड दिखेंगे। ओवरऑल डाटा के स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो इस समय देखें तो 41,600 के मान लेते हैं 500 और 600 के बीच में है। यहां से अगर 5 स्ट्राइक पीछे जाएंगे तो इसका जो प्रीमियम आपको दिख रहा है वहां देखेंगे 118 का प्रीमियम दिख रहा है। यहां से 5 पॉइंट आगे आएंगे और इसके प्रीमियम को आप देखेंगे तो पाएंगे 170 का प्रीमियम दिख रहा है। इसका मतलब यह है कि सीई का वैल्यू अभी भी देखेंगे काफी डिमांड में है, जिसका मतलब क्या है कि मार्केट में इस समय पुट में वैल्यू नहीं दिख रहा है, कॉल में वैल्यू दिख रहा है। इसका मतलब है कि मार्केट इस समय थोड़ा वीक है। अगर यही पुट में वैल्यू दिख रहा होता तो मार्केट स्ट्रांग होता, कॉल में वैल्यू दिख रहा है इसका मतलब मार्केट वीक है। तो इस लेवल को जो कॉल बायर है, सीई बायर है, वो ध्यान रखेंगे। 41,600 के ऊपर बाय ऑन डिप्स के लिए जाएंगे, जहां 42,000 तक के लेवल आएंगे। और डाउन साइड में अगर आप देखेंगे 42,500 के नीचे आता है तो फिर पुट के तरफ एक ट्रेंड दिख सकता है। और ये जो लेवल आएंगे, पहला टारगेट 41,300 और इसके बाद ब्रेकडाउन होता है तो फिर एक बड़ा टारगेट देखने को मिलने वाला है। निफ्टी के अंदर देखेंगे, पहले एक बार मैं ऑप्शन चेन को दिखा दूं ताकि आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। ऑप्शन चेन में जो मेजर सपोर्ट दिख रहा है इस समय, ये देखेंगे 17,900 का एक सपोर्ट दिख रहा है, रेजिस्टेंस दिख रहा है। और सपोर्ट देखेंगे तो 17,800 का एक सपोर्ट दिख रहा है। यहां से देखेंगे एक मेजर सपोर्ट है और ये रेजिस्टेंस है, तो 900 के ऊपर सी बायर के लिए एक सेफ ट्रेंड मिलेगा और 800 के नीचे जाता है तो पीई बायर के लिए एक ट्रेंड देखने को मिलेगा। चार्ट के माध्यम से अगर समझे तो डेली टाइम फ्रेम पे आप क्या देखते हैं, यहां देखेंगे कि यहां से डाउन एक पुल बैक, यहां सेलिंग आई थी, फिर डाउन ट्रेंड, यहां से डाउन एक यहां पुल बैक, फिर down trend pull back, down trend pull back, down trend.
और यहाँ से भी पुल बैक हो सकता है या फिर इसको टच करने के बाद पुल बैक आए, इसको ब्रेकआउट करेगा तो फिर ट्रेंड कंटिन्यू। तो ये थोड़ा साइकोलॉजिकल आप समझेंगे, लेवल्स को आगे डिस्कस करें तो डेली टाइम फ्रेम को एक बार फिफ्टी मिनट, फिफ्टीन मिनट पे लेंगे और कैंडल देखेंगे काफी स्ट्रांग बनते हुए दिखा है। और ये जो ट्रेंड निफ्टी के अंदर देखेंगे कि आप ये जो ट्रेंड दिख रहा है ये काफी पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है। एक बार मैं आपको पैरेलल चैनल पे दिखाऊं, यहां से देखेंगे कि इस लेवल को इसने रिस्पेक्ट किया और ओवरऑल जो ट्रेंड दिख रहा है यहां से देखेंगे ये जो ट्रेंड दिख रहा है Nifty higher high higher low के ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। यहां देखेंगे यहां लोअर लगा, हायर लगा, लोअर लगा, हायर आया और यहां ये रेजिस्टेंस बन रहा है। 17,900 का हमने डाटा में भी रेजिस्टेंस दिखा और यही रेजिस्टेंस चार्ट पे दिख रहा है। तो चूंकि कल फ्राइडे है तो हाई प्रोबेबिलिटी ऐसा हो सकता है, चूंकि मल्टीपल रिजेक्शन के बाद 900 से एक ब्रेकडाउन दिखे और आपको 17,740 तक के लेवल दिख सकते हैं। 17,910 के आसपास का ब्रेकआउट करें तो पहला टारगेट 17,970 और 18,080, ये जो लेवल है वो कॉल बायर के लिए है। पुट वाले के लिए 17,880 यानी 900 से जो ब्रेकडाउन होगा यहाँ कंफर्मेशन मिल जाएगा, और दूसरा 17,790 और फिर 18,050, ये तीन पुट वाले याद रखेंगे जहां पे जैकपॉट दिख सकता है। इसके पीछे के साइकोलॉजी को समझेंगे। यहाँ देखें तो बहुत सारा ऐसे लगा हुआ होगा जिसने भी मार्केट को शॉर्ट करा है। तो अगर 900 के लेवल को ब्रेकडाउन करता है तो यहाँ से काफी सारे एसएल आएंगे, 17 तक के लेवल दिखेगा और इसके बाद ये ट्रेंड कंटिन्यू फ्रेश बाइंग आकर के ट्रेंड दिख सकता है। लेकिन चूंकि यहाँ काफी सारी सेलिंग हुई पड़ी है और यहाँ से ये 17,850 के आसपास आता है तो फिर बायर वीक होगा और ये कंसोलिडेशन भी ब्रेक होगा, यहाँ से ट्रेंड कंटिन्यू दिख सकता है। आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। इसके अलावा भी कुछ क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।